यहाँ विधायक है दस साल से और आपको हम बता दें कि पंद्रह साल पहले का आप हाल पूछिए घर के लोगों से कि पंद्रह साल बीस साल पहले क्या स्थिति छातापुर थी।
जी। जी।
छातापुर में पंद्रह बीस साल में कितना काम हुआ, गली गली के अंदर जैसा भगवान श्री राम का बना है वैसा ही सीता मैया का भी सीतामढ़ी में बनने जा रहा है। इसके लिए चिंता मत करिए, माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय प्रधानमंत्री जी दोनों मिलकर के इस काम को करने वाले हैं और भव्य मंदिर सीता मैया का बना नहीं है, कोई ऐसा गरीब नहीं है जिनको फ्री में अनाज नहीं दे रहे हैं। हर परिवार को प्रधानमंत्री आवास योजना मिल रहा है, हर परिवार को शौचालय मिल रहा है, हर परिवार को आयुष्मान कार्ड बनाया जा रहा है, जो सबसे बड़ा गरीब का मदद है, पाँच लाख रुपए तक का फ्री में इलाज। हर कोई चाहता है कि हमारे घर के सामने पूरा नेशनल हाईवे हो जाए, हमारे घर के पीछे स्कूल हो जाए, सामने अस्पताल हो जाए, एकदम नाक के सामने में एनएच हाईवे दौड़े, ये संभव।
हमारे साथ छातापुर के विधायक नीरज कुमार बबलू जी हैं और आइए आज जो है कि हमारे गांव में भ्रमण करने आए हैं और आखिर आज इस किस मुद्दे से आए हुए हैं और किस चीज़ के लिए जन जन यात्रा करने आए हुए हैं, इस हम जा, जानेंगे। सबसे पहले सर Ham Tak न्यूज़ में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सर जैसे कि अभी सुनने में आए हैं कि जिस प्रकार से अभी बहुत सारे जो ग्रामीण का ये कह रहे हैं कि सर वोट के टाइम में आते हैं, ऐसे नहीं आते, बहुत सारे ऐसे काम लटके हुए हैं और वो लोग बोल रहे हैं कि जैसे कि हमारे छतापुर छतापुर विधानसभा से आप देख लीजिए, आज, आज मोहम्मद पंचायत एक नंबर वार्ड में सुरसर नदी है, हम उस वहाँ के स्थानीय नागरिक भी हैं और वहाँ पे अभी तक पुल नहीं बना है और ग्रामीण का यही कहना है कि अभी तक कई बार विधायक भी आए हैं, सांसद भी आए, रंजीता रंजन भी इससे पहले पूर्व सांसद थे वो भी आए, अभी तक कोई वहाँ का आश्वासन नहीं निकला है। उस पर सर क्या कहना है सबसे पहले?
आप सवाल किए हैं, सवाल में जवाब भी आप ही दिए हैं।
जी।
आप बोले सवाल हमसे किए कि नहीं आते हैं, जवाब फिर सवाल में आप बोले कि कई बार विधायक जी आए हैं लेकिन काम नहीं हुआ है, तो जवाब आप दे चुके कि कई बार आए हैं, रहा काम नहीं हुआ है, तो सारा काम एक साथ नहीं होता है।
जी जी। जी।
आपका उम्र होगा मुझे लगता है कि पच्चीस साल के आसपास, सही बोल रहे हैं ना?
जी। जी।
हम यहाँ विधायक हैं दस साल से और आपको हम बता दें कि पंद्रह साल पहले का आप हाल पूछिए घर के लोगों से कि पंद्रह साल बीस साल पहले क्या स्थिति छातापुर थी।
जी। जी।
छातापुर में पंद्रह बीस साल में कितना काम हुआ, गली गली में सड़क बन गया, स्कूल खुल गया, अस्पताल खुल गया। छातापुर में देखिए कितना बड़ा अस्पताल खुला है।
जी बिल्कुल।
सारा काम एक साथ नहीं होता है, काम स्टेप बाय स्टेप होता है। आदमी घर भी बनाता है तो उसमें भी पाँच साल सात साल लगता है एक घर बनाने में। ये तो पूरा विधानसभा है, उसको संवारने में, हर काम करने में वक्त लगेगा। आने वाले समय में पुल भी बनेगा, बचा खुचा सड़क भी बन जाएगा। वैसे सड़क 99% बन चुका है, पुल भी कई बन चुका है, जो नहीं बना है आने वाले समय में बन के तैयार हो जाएगा।
सर ऐसे तो रोड जो हमारे गांव का सड़क है वो बहुत अच्छे बन चुका है, इससे सब संतुष्ट भी है, ग्रामीण भी संतुष्ट है। ये काम सर अच्छा हुआ है हमारे और फील्ड में।
चलिए कुछ तो संतुष्ट है, यही तो काम अच्छा नहीं हुआ, सड़क बना है, ठीक है, बिजली आई है, है ना, स्कूल अस्पताल है।
जी। जी। जी।
इसके बाद गरीबों को माननीय प्रधानमंत्री जी फ्री में अनाज देते हैं। कोई ऐसा घर नहीं है, कोई ऐसा गरीब नहीं है जिनको फ्री में अनाज नहीं दे रहे हैं। हर परिवार को प्रधानमंत्री आवास योजना मिल रहा है, हर परिवार को शौचालय मिल रहा है, हर परिवार को आयुष्मान कार्ड बनाया जा रहा है, जो सबसे बड़ा गरीब का मदद है, पाँच लाख रुपए तक का फ्री में इलाज होता है। ये काम माननीय प्रधानमंत्री जी का सबसे महत्वपूर्ण काम है। ये तमाम काम हो रहा है। देश हमारा आगे बढ़ रहा है तो हमारा राज्य भी आगे बढ़ रहा है, हमारा छातापुर भी आगे बढ़ रहा है। और जब पूरा काम हो रहा है, धार्मिक काम हो रहा है, आप देखते हैं साढ़े पाँच सौ साल के बाद भगवान श्री राम का मंदिर बनाया गया, कितना बड़ा काम हुआ। इतने इतना बड़ा बड़ा काम हो रहा है, एक ही साथ सारा काम नहीं होता है। पूरा देश आगे बढ़ रहा है तो हमारा गांव, हमारा समाज भी आगे बढ़ रहा
जी आ, सर सब खुद सर बता दिए कि श्री राम जी का मंदिर जो है कि अयोध्या में बन चुके हैं, तो हमारे बिहार में भी कहीं ना कहीं BJP जिस प्रकार से काम कर रहे हैं, मतलब जो कि यूपी में, बिहार में कब हमारे सीता महारानी के घर बन रहे हैं?
है। एकदम बहुत जल्दी बनेगा और दो चार साल के अंदर जैसा भगवान श्री राम का बना है वैसा ही सीता मैया का भी सीतामढ़ी में बनने जा रहा है। इसके लिए चिंता मत करिए। माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय प्रधानमंत्री जी दोनों मिलकर के इस काम को करने वाले हैं और भव्य मंदिर सीता मैया का बनेगा जो पूरे दुनिया का आकर्षण का केंद्र होगा।
सर जैसे हम सवाल, जैसे हमारा पहला सवाल था कि अभी जो हमारा सुरसर नदी में जो जहाँ पे रोड कटे हुए हैं उसका सवाल, क्योंकि सर वहाँ ग्रामीण हम भी हैं, वहाँ पर हम भी चलते हैं सर, हम लोगों को दुख है इस चीज़ के लिए आपसे हम बात कर रहे हैं सर कि कब वो कब हमारे हम लोगों का वो जो है कि जो रोड कब बनेंगे, वहाँ पुल कब बनेंगे?
ये सुरसर नदी में पुल बन रहा है, एक थोड़ा आगे जाएंगे तो वहाँ पुल बन रहा है।
जी। जी।
और हर एक किलोमीटर दो किलोमीटर पुल नहीं बनता है। पुल का एक सीमा है कि तीन किलोमीटर पाँच किलोमीटर के अंदर में बनता है। जब एक पुल वहाँ बन गया है, थोड़े दिन बाद हम लोग प्रयास करेंगे कि दूसरा पुल बने, कहे कि दो तीन किलोमीटर के अंदर ही आ जाता है। तो हमारा प्रयास है, फिर भी हम प्रयास कर रहे हैं कि एक दो पुल और बन जाए। कई पुल बना है, आगे भी पुल बना है, ये भी जहाँ भी आवश्यकता है उसको पूर्ण किया जाएगा। अब आवश्यकता अनंत होता है, हर कोई चाहता है कि हमारे घर के सामने पूरा नेशनल हाईवे हो जाए, हमारे घर के पीछे स्कूल हो जाए, सामने अस्पताल हो जाए, एकदम नाक के सामने में एनएच हाईवे दौड़े।
जी।
ये संभव नहीं होता है।
सर जो
हर लोगों का, हर लोगों के मनसा पूरा नहीं होता है, लेकिन जो आवश्यक आवश्यकता है उसको निश्चित रूप से हम लोग पूर्ण करेंगे। कठिनाई लोगों को नहीं होगा, इसकी व्यवस्था करेंगे। हर आदमी को सड़क पर चलने के लिए हर गांव हर मोहल्ले तक पक्की सड़क होगी, ये हम लोग जरूर पूर्ण करेंगे।
सर वो वहाँ पुल का जरूरत नहीं, सड़क जो है ना सर, दो नंबर एक नंबर वार्ड के बीच में जो है नदी जो है सड़क को तोड़ दिया है सर। वहाँ पे सर जाने वाले आने वाला रास्ता नहीं है सर। जैसे कि बारिश बारिश के टाइम में वहाँ पे जाने वाला रास्ता नहीं होता, भर मानी भर छाती पानी पार करके जाना पड़ता उन लोगों को, बहुत दो सौ तीन सौ घर।
तो जो टूटा हुआ है उसको रिपेयर कर दिया जाएगा, दुरुस्त कर दिया जाएगा। हम बता देते हैं ब्लॉक में, पीओ जाएंगे देख लेंगे, या विभाग का होगा तो विभाग के लोग देख लेंगे।
पुल में थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन बाकी रास्ता चालू रहेगा, बरसात में कठिनाई नहीं होगी। मैंने सीधे तौर पर बता दिया कि कोई टोला नहीं बचेगा जहां पक्की सड़क नहीं होगा। हर टोले को पक्की सड़क से जोड़ने का काम हम लोग कर रहे हैं। हर गांव में चार चक्का जाएगा, हर टोले पे चार चक्का जाएगा। हो सकता है कहीं घूम के जाए, कहीं सीधी चली जाए, बस यही फर्क होगा। कोई टोला नहीं बचेगा जहां चार चक्का नहीं पहुंचेगा।
चलिए तो देख सकते हैं हमारे साथ जो नीरज कुमार बबलू जी है, जो कि अपना कहीं ना कहीं आप लोगों को आश्वासन दिए हैं और जल्द उसका काम होंगे। बाकी आप लोग क्या कुछ कहते हैं कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर रखें। तब तक के लिए देखते रहिए Ham Tak न्यूज़।
हेलो।
जय हिंद, जय भारत।